हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं TEACHERS STUDENT HELPER। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने लिया है डिंडोरी ज़िले की बायोलॉजी और गणित समूह के छात्रों के लिए एक सुनहरा अवसर, जिसमें कक्षा बारहवीं के बायोलॉजी समूह और गणित समूह के विद्यार्थी जो 2020-21 में अध्ययनरत हैं या 2019 में पास आउट हैं, ऐसे विद्यार्थियों के लिए डिंडोरी ज़िले के विद्यार्थियों को स्थानीय प्रशासन के माध्यम से जेईई और NEET की निःशुल्क जो परीक्षा है उसकी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कराना सुनिश्चित किया गया है, जिसमें आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे आर एम एस ए ग्रुप में पोस्ट किया गया है, तो उसी से संबंधित मैं यह वीडियो जानकारी मैं लेकर आया हूँ। दोस्तों, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक दी गई है, आप उससे इस प्रशिक्षण में भाग लेने हेतु पंजीयन कर सकते हैं। यह जेईई निःशुल्क प्रशिक्षण के लिए पंजीयन की लिंक दी गई है और जो सेकंड लिंक है वह एच सी एल बी टेक के प्रोग्राम हेतु निःशुल्क पंजीयन कराना है, जिसमें कि सिर्फ बारहवीं पास, बारहवीं गणित विषय में पास विद्यार्थियों के लिए बस यह सुनहरा अवसर दिया जा रहा है, जिसमें विद्यार्थी 2019 से 2020 में पास आउट होना चाहिए। तो दोस्तों, पंजीयन करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो इसी प्रकार के लिंक आपको दिया गया है, यही लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ। जैसे ही हम उसमें ओपन करेंगे, ओपन करने पर हमें इस तरीके से देगा, इस तरीके से ब्राउज़र पे खोलेगा और जैसे ही ब्राउज़र पे खोलता है, ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से ये डिंडौरी उत्कृष्ट विद्यालय की पिक है। यहाँ पर देखेंगे jee NEET 2020-2021 free coaching registration form for the student of Dindori MP. ioic.in संस्था द्वारा स्थानीय प्रशासन के साथ मिलकर आगामी दिनों में डिंडोरी जिले के विद्यार्थियों को jee NEET 2020-21 हेतु निःशुल्क कोचिंग दी जाएगी। निःशुल्क प्रशिक्षण के लिए इच्छुक विद्यार्थी ही अपना पंजीयन फॉर्म में अपनी जानकारी भरें। प्रशिक्षण के लिए चयन ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा, जो कि आगामी 2 दिसंबर को ऑनलाइन आयोजित होगा। विद्यार्थी अपने स्वयं के मोबाइल, लैपटॉप व डेस्कटॉप से टेस्ट दे सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए श्री पवन परिहार जी का नंबर दिया गया है, जिसमें उनका नंबर है seven eight seven nine seven three double five double one. मैं एज अ टीचर सभी बच्चों के लिए यह वीडियो बना रहा हूँ, जिसमें सबसे पहले विद्यार्थियों का नाम, जो फॉर्म फिल करना हो उन्हें, पंजीयन करने के लिए फॉर्म फिल करना है, जिससे वे निःशुल्क कोचिंग प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन टेस्ट होना है वो दे सकें। जिसमें सबसे पहले विद्यार्थी का नाम आएगा, फिर उनके पिताजी का नाम आएगा, फिर माता का नाम आएगा, फिर बच्चों का मोबाइल नंबर, बच्चे या पेरेंट्स जिससे वो अपडेट हो सकें मोबाइल से। यदि बच्चों के पास मेल आईडी है तो, यदि नहीं है तो नहीं होने पर विद्यार्थी अपनी जो जीमेल आईडी है उसे बना लें या आगामी दिनों में बना लें। में यहाँ पे मेल आईडी डालना है, फिर यहाँ पर पता, पूरा पता डालना है, विलेज का नाम, कौन से गांव में है, किस विकासखंड से हैं, किस विद्यालय में अध्ययनरत हैं या किस विद्यालय से वो इस साल पास आउट हुए हैं। फिर यहाँ पे शासकीय उत्कृष्ट विद्यालय की पिक दी गई है, देखेंगे आप अभी इस पर। फिर किस विद्यालय से के पश्चात ट्वेल्थ आपने किस ईयर पे पास किया है, 2019 में, 2020 में या 2020 में अध्ययनरत हैं। फिर ट्वेल्थ क्लास के सब्जेक्ट आपके मैथमेटिक्स था या बायोलॉजी था या बायोलॉजी है, था मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि 2019 के स्टूडेंटों के लिए था शब्द यूज़ किया जाएगा। उसके बाद प्रशिक्षण जिसके लिए आप इच्छुक हैं तो जे ई ई, NEET या H C tech B program, B double E program है ना, जो कि मैथ सब्जेक्ट के लिए, बस जो टेक्नोलॉजी वाला जो सब्जेक्ट है वो केवल मैथ्स पास आउट स्टूडेंट के लिए है। उसके पश्चात क्या आपने पूर्व में जे ई ई या NEET की परीक्षा दी है? यदि आप एग्ज़ाम दिए हैं, जो बच्चे NEET का एग्ज़ाम या जे ई ई का एग्ज़ाम दिए हैं तो वो यहाँ पे यस करेंगे, और यदि हाँ तो गत परीक्षा में प्राप्त अंक आपने कितने प्राप्त किए हैं वो यहाँ पर आपको अपने अंक डालना है यदि आपको याद हो तो। फिर ioic.in द्वारा दिए गए निःशुल्क प्रशिक्षण के संबंध में यदि आपसे कोई आपका कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्वेश्चन लिख सकते हैं। फिर ioic.in एवं स्थानीय प्रशासन द्वारा जिला डिंडौरी के विद्यार्थी के लिए जो प्रयास किया जा रहा है इस संबंध में आपके क्या विचार हैं लिखना है। 26 नवंबर 2020 विद्यार्थियों को H C L tech B E M B I B E dot com slash I A R F की जानकारी देते हुए इस प्रकार की जानकारी दी गई है। चयन के लिए ऑनलाइन टेस्ट आयोजित किया जाएगा। कक्षा ग्यारहवीं एवं बारहवीं से जे ई की जे ई ई के लिए मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री एवं NEET के लिए बायोलॉजी, फिजिक्स एवं केमिस्ट्री विषय के 20-20 प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। सिलेबस ग्यारहवीं पूरा एवं बारहवीं के 50% सिलेबस से प्रश्न पूछे जाएंगे। विद्यार्थी अपने स्वयं के मोबाइल, लैपटॉप व डेस्कटॉप पर टेस्ट दे सकते हैं। दोस्तों, ये सभी जानकारी कंप्लीट, ये सभी जानकारी देखने के बाद आपको सबमिट करना है। सभी चीज़ें आप एक बार फिर से पढ़ लेंगे, वीडियो को पॉज करके भी आप पढ़ सकते हैं। जैसे ही आप अपनी जानकारी कंप्लीट करेंगे, यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन आएगा, वहाँ से इस प्रकार इस तरीके से आप अपना पंजीयन कर सकते हैं। उसके बाद फिर आप अपने इनबॉक्स पे देखेंगे, मैसेज आएगा, उस मैसेज के अकॉर्डिंग आप उसे पढ़कर टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात और, यदि आपको कोई भी समस्याएं जाती हैं तो श्री पवन परिहार सर हैं, आप उनसे हेल्प ले सकते हैं। और एक बात और जो मैं बताना चाहता हूँ, इस एग्ज़ाम पे भाग लेने के लिए इस जो JEE NEET 2020-21 की फ्री ऑफ कोचिंग है दोस्तों, यह केवल डिंडौरी ज़िले के स्टूडेंट के लिए है। और एक अगली सूचना कि इसमें एक चीज़ बताया गया है, ग्यारहवीं और बारहवीं के जो स्टूडेंट हैं जो जेईई की कोचिंग करना चाहते हैं उसके लिए मैथमेटिक्स सब्जेक्ट कंपलसरी है, और जो NEET की परीक्षा देना चाहते हैं उसके लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट कंपलसरी है, जिसके 20-20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और उसकी तैयारी आप लोगों को ग्यारहवीं का पूरा सिलेबस और बारहवीं का पचास प्रतिशत सिलेबस के अकॉर्डिंग करना है। तो इसमें आप यहाँ पे देखेंगे जो बच्चे अभी एक जानकारी और बाद में कमेंट के द्वारा आप लोग मुझसे पूछेंगे, इसलिए मैं पहले से ही बता दे रहा हूँ इस पर कि यहाँ पर दिया गया 2019 में पास, तो जी हाँ, 2019 में पास स्टूडेंट भी एग्ज़ाम मतलब फ्री ऑफ कोचिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और 2020 में जो बच्चे लास्ट ईयर जो बच्चे पास हुए हैं वो बच्चे भी, और 2020 में जो बच्चे अध्ययनरत हैं वो बच्चे भी इस कोचिंग को प्राप्त करने के लिए जो प्री टेस्ट होना है वो उसे दे सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी यदि आपको समस्याएं जाती हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे भी आप संपर्क कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।